हेलो दोस्तों, Tech2Pushpa में आपका स्वागत है। दोस्तों, Infinix ने अपनी एक नई सीरीज Infinix Hot 11 को इंडिया में लॉन्च कर दिया है। इसके थ्रू उन्होंने दो स्मार्टफोन लॉन्च किए थे, एक Hot 11 और एक Hot 11s। Hot 11 पे मैंने एक वीडियो बनाया था, अगर वो आपने नहीं देखा है वो जाकर देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Hot 11s के बारे में। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो Infinix होती है ना, वो जो सीरीज लाती रहती है, कोई भी नई सीरीज लाए वो एकदम धमाकेदार होती है। तो जो स्मार्टफोन ये दोनों लॉन्च हुए एकदम बजट में जो इसकी प्राइस रखी गई है वो बहुत ही कमाल की है, और जो इसमें फीचर्स मिलते हैं वो तो क्या कहने। तो ये सारा कुछ डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, उसके लिए आपको ये वीडियो पूरा एंड तक देखना पड़ेगा। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं डिटेल्स में इसी Hot 11s के बारे में। सबसे पहले मैं आपको इसकी प्राइस बताता हूँ। इसकी जो प्राइस रखी गई है ये सिर्फ आपको एक ही वेरिएंट में देखने को मिलेगा, four G B sixty four G B, जो आता है दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये प्राइस के साथ। तो जो प्राइस है वो भी काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव है, और जो ऑफर्स में आपको मिलेगा, जैसे बिग बिलियन डे सेल आने वाली है तो उसमें कुछ कार्ड्स पे इसमें भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। लगभग आपको दस हज़ार रुपये का ये फ़ोन पड़ जाएगा अगर सेल में खरीदते हैं तो। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें और कुछ खास क्या दिया गया है। तो इसमें जो आपको डिस्प्ले मिलती है वो मिलती है 6.78 इंच की full H D plus I P S display. लेकिन यहाँ पे आपको जो रिफ्रेश रेट मिलता है वो मिलता है 90 हर्ट्ज़ का, और जो ब्राइटनेस मिलती है वो 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है। तो भैया जो ग्यारह हज़ार का फ़ोन है या फिर कहें दस हज़ार का फ़ोन है, इसमें आपको फुल एच डी प्लस डिस्प्ले भी मिल रही है, रिफ्रेश रेट अच्छा मिल रहा है, और जो पीक ब्राइटनेस है वो 500 निट्स की मिल रही है। वैसे जो अदर कंपनीज रहती हैं वो 10 से पंद्रह हज़ार की रेंज तक आपको 480 तक का ही पीक ब्राइटनेस प्रोवाइड करती हैं, लेकिन यहाँ पर Infinix वालों ने ये 10 से ग्यारह हज़ार की रेंज में आपको 500 निट्स की ब्राइटनेस प्रोवाइड की है। तो यहाँ पे एक्सपीरियंस जो आपको डिस्प्ले से मिलेगा, एक तो अच्छी खासी स्मूथनेस रहेगी और ब्राइटनेस रहेगी, वो काफ़ी धमाकेदार मिलने वाली है। कैमरा सेटअप की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है 50 मेगापिक्सल का A I triple rear camera setup, जहाँ पे जो 50 मेगापिक्सल कैमरा है वो मेन सेंसर है, और एक 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ के लिए मिलेगा, और एक आपको ए आई लेंस भी इसमें मिलेगा। और यहाँ पे आपको क्वाड एलईडी फ्लैश का सपोर्ट मिल जाता है। इसमें भी आप स्लो मोशन और बुके वीडियो 2K तक रिकॉर्ड कर सकते हैं, और जो अदर फीचर्स कैमरे के होते हैं आई ब्यूटी वगैरह बहुत सारे आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। सेल्फी की बात करूँ तो इसमें आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा। यहाँ पर आपको डुअल एलईडी फ्लैश का सपोर्ट मिल जाता है, और इसमें भी आपको स्लो मोशन 2K तक वीडियो रिकॉर्ड और बुके मोड तक का सारा सपोर्ट आपको इसमें मिल जाता है। और जो अदर फीचर्स रहते हैं ए आई ब्यूटी वगैरह, एच डी आर, ये सारे कुछ आपको देखने को इसमें मिल जाते हैं। तो ओवरऑल जो फोटोग्राफी मिलेगी इस रेंज के हिसाब से बहुत ही अच्छी आपको इससे मिलने वाली है। प्रोसेसर की बात करें तो इसमें मिलता है आपको मीडियाटेक का Helio G eighty eight gaming processor. ये एकदम लेटेस्ट प्रोसेसर है। इसके साथ अभी Redmi ने अपना एक Redmi 10 prime India में लॉन्च किया था। तो ये पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगा कि जो लेटेस्ट प्रोसेसर है अभी Infinix वाले उसके साथ अपना नया स्मार्टफोन लॉन्च करने लगे हैं।
लेकिन पहले क्या होता था, जो प्रोसेसर पुराना हो जाता था उसी के साथ स्मार्टफोन लॉन्च करते रहते। हो सकता है इस वजह से इन्फिनिक्स की मार्केट वैल्यू डाउन होती जा रही थी। तो अब लगता है कि जो नए प्रोसेसर आ रहे हैं उनके साथ अगर ये स्मार्टफोन और बजट में लॉन्च करती रहेगी तो इस बजट के हिसाब से इसकी जो ग्रोथ है या कहें जो मार्केट वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है। बैटरी की बात करें तो इसमें मिलती है आपको 5000 थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी और यहाँ पे आपको 18 वाट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी मिल जाता है, टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट भी मिल जाता है। तो ये अच्छी बात है कि आपको एक दस हज़ार की रेंज में एक फास्ट चार्जर भी मिल जाता है, मतलब पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी को आप ईजिली आराम से जल्दी चार्ज कर पाएंगे। और जो इसका बैटरी बैकअप रहेगा वो भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, मतलब दिन भर यूज करेंगे तो मतलब कोई इससे शिकायत आपको नहीं मिलेगी। इन्फिनिक्स वाले भी अब बहुत ज़्यादा स्मार्टफोन में अपना इंप्रूवमेंट करने लगे हैं। जैसे कि इस फ़ोन में ही अभी जो टेक्नोलॉजी यूज की है डार्लिंग टेक्नोलॉजी, ये गेमिंग टेक्नोलॉजी है। मतलब जो गेमिंग आप लोग करते हैं, जो लैगिंग शटर वगैरह थोड़ा बहुत देखने को मिलता था, वो इससे आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो मतलब जो गेमिंग का आपका एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल का इससे होने वाला है और एक लेटेस्ट प्रोसेसर भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है। सॉफ्टवेयर की बात करें तो ये फ़ोन आता है एक्स ओ एस सेवन पॉइंट सिक्स के साथ, जो कि बेस्ड है एंड्रॉयड इलेवन पे। ये इनका खुद का ही कस्टम स्किन है, इससे भी आपको कस्टमाइज करने के ढेर सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें मिल जाता है आपको डुअल फोर जी वोल्टी का सपोर्ट और ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट ओ। सिक्योरिटी की बात करें तो इसमें आपको मिल जाता है rear mounted fingerprint sensor, face unlock और भी जो जरूरी सेंसर रहते हैं जैसे जायरो सेंसर, प्रॉक्सिमिटी, ये सारे सेंसर्स भी इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। डिजाइन की अगर बात करें तो इसमें पीछे की तरफ एक बहुत अच्छी डिजाइन देखने को मिल जाती है, जो कि इन्होंने नेम दिया है इसको वेब फ्लो डिजाइन। तो डिजाइन भी काफ़ी अच्छी आपको ये तीन अच्छे खूबसूरत कलर में देखने को मिल जाता है। और जो इसकी थिकनेस है वो मिलती है eight point eight two M M और इसका जो वेट रहेगा वो है दो सौ पाँच ग्राम। तो थिकनेस तो काफ़ी अच्छी ठीक है, लेकिन जो वेट है वो आपको थोड़ा सा ज़्यादा लग सकता है, क्योंकि एक बड़ा फ़ोन है, 6.78 इंच की डिस्प्ले है, मतलब सात इंच की डिस्प्ले के साथ ये फ़ोन आता है, तो इस वजह से हो सकता है थोड़ा सा वेट ज़्यादा हो, बैटरी भी ज़्यादा है। अब ओवरऑल कंक्लूजन की बात करें तो भैया जो जिस रेंज में फ़ोन लॉन्च हुआ है दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये इसकी जो प्राइस रखी है बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है। और इस प्राइस में जो उन्होंने स्पेसिफिकेशंस प्रोवाइड किए हैं वो वास्तव में काबिल तारीफ़ हैं, क्योंकि जो स्पेसिफिकेशन इसमें आपको मिल रहे हैं ये अदर कंपनीज यही सारी चीज़ें आपको बारह से तेरह हज़ार की रेंज में प्रोवाइड करती हैं, लेकिन इन्फिनिक्स ने वही सारी चीज़ें आपको दस से ग्यारह हज़ार की रेंज में प्रोवाइड की हैं। तो नो डाउट जो ये फ़ोन इस रेंज के साथ होने वाला है, मतलब अब तक का सबसे बेस्ट बजट स्मार्टफोन साबित होने वाला है। बाकी आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए आप लोगों के क्या ख्याल है, ये वाला फ़ोन लेना चाह रहे हैं या फिर अभी भी किसी और कंपनी पे ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। वो सारा कुछ आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, या इस वीडियो से रिलेटेड या कोई भी डाउट आपके मन में वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, जिससे ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहें। मैं मिलता हूँ अब नेक्स्ट वीडियो में।